महान सोच। इलाइजा और उसका भाई फ्रांस में रहते थे। इलाइजा बड़ी चंचल थी, जबकि उसका भाई गंभीर और दयालु था। एक बार वे सड़क के किनारे चहलकदमी कर रहे थे। इलाइजा इधर-उधर उछलती कूदती हुई चल रही थी। उसी समय उसके पास से फल बेचने वाली एक लड़की गुजरी। इलाइजा उससे टकरा गई और उसके सारे फल बिखर कर खराब हो गए। वह लड़की वहीं बैठकर रोने लगी। यह देखकर इलाइजा के होश उड़ गए। उसने अपने भाई के कान में कहा, चलो भाग चलें, नहीं तो हमें लोग पकड़ लेंगे। और वह भाई को खींचते हुए चलने लगी। उसके भाई ने अपना हाथ छुड़ाते हुए कहा, नहीं, हमें भागना नहीं चाहिए। पहले देखना चाहिए कि कहीं उस बेचारी को चोट तो नहीं लगी। उसके सारे फल भी बिखर गए हैं। चलो पहले उसके फल टोकरी में रख देते हैं। यह कहते हुए इलाइजा के भाई ने फल बेचने वाली लड़की को उठाया और बिखरे हुए फल उसकी टोकरी में रखे। उसके कुछ फल दब गए थे और कुछ फलों से रस बाहर आने लगा था। उन्हें देखकर वह रोते हुए बोली, मेरी माँ मुझे डांटेंगी। यह सुनकर इलाइजा का भाई व्यथित हो गया। उसने कहा, तुम हमारे साथ हमारे घर चलो, हम अपनी माँ से पैसे लेकर तुम्हें अच्छे फल खरीद देंगे, फिर तुम्हारी माँ तुम्हें नहीं डांटेंगी। फल वाली बालिका को लेकर वे दोनों अपने घर पहुंचे। इलाइजा डरी हुई थी क्योंकि दोषी तो वही थी। उसके भाई ने कहा, माँ, इस लड़की को देखो, यह फल बेचने के लिए जा रही थी कि राह में हमसे टकराकर इसकी टोकरी गिर गई और सारे फल खराब हो गए। हमारी गलती से इसका नुकसान हो गया है। हमें बदले में इसे अच्छे फल लेकर देने चाहिए। आप इसे फलों का पूरा मूल्य दे दीजिए और जब तक ये पैसे पूरे न हों तब तक मुझे जेब खर्च के लिए पैसे न दें। भाई के इस त्याग और दया को देखकर इलाइजा की आंखें भर आईं। वह मां से लिपटकर फफक पड़ी और बोली, माँ, मुझसे टकराने से इस लड़की के फल गिरे हैं। मैं अपना जेब खर्च बंद करके इन फलों के पैसे चुकाना चाहती हूँ। माँ ने कहा, मुझे प्रसन्नता है कि तुम लोगों ने अपनी गलती और कर्तव्य को समझा है। यह प्रशंसनीय है, इसलिए तुम्हें जेब खर्च में कमी करने की जरूरत नहीं है। मैं स्वयं इस लड़की की क्षतिपूर्ति कर दूंगी।
यह कहकर माँ ने फल वाली लड़की से पूछा, बिटिया, तुम कहाँ रहती हो और तुम्हारे माता पिता क्या करते हैं? फल वाली लड़की ने आँसू पोंछते हुए कहा,
मेरे पिता बहुत बीमार हैं, वे चल फिर भी नहीं पाते। उनकी दवाई के लिए हमारे पास पैसे नहीं हैं, इसलिए मैं फल बेचती हूँ और मेरी माँ दूसरों के घरों में काम करती हैं। मैं अपने माता पिता के साथ अगली गली में रहती हूँ।
इलाइजा की माँ अपने पुत्र और पुत्री को साथ लेकर उस लड़की के घर गईं। उन्होंने न केवल उसके फलों के पैसे ही उसे दे दिए, अपितु उसके पिता के लिए औषधि और दूध आदि का प्रबंध भी कर दिया। इलाइजा का यह भाई और कोई नहीं, नेपोलियन बोनापार्ट था, जो बड़ा होकर फ्रांस का एक महान योद्धा बना। सच है कि ऊँचे विचार रखने वाले लोग ही महान बनते हैं।